हेलो फ्रेंड्स, मैं साक्षी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपनी यूट्यूब चैनल Aapkikaksha पे। आज का जो हमारा क्लास है वो होगा झारखण्ड में जनजातीय विद्रोह का। तो झारखण्ड में जनजातीय विद्रोह का ये शायद हमारा पांचवा या छठा क्लास है, छठा क्लास है। इससे पहले पांच क्लासेस हो चुके हैं, तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप लोग जाके देख सकते हैं। तो आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे भोक्ता विद्रोह के बारे में। पिछले क्लास में हमने किसके बारे में डिस्कस किया था? चेरो विद्रोह के बारे में। उसके बाद भोक्ता विद्रोह के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो भोक्ता विद्रोह कब हुआ था, कहाँ हुआ था, किस जनजाति से संबंधित है, कौन इसके नेता थे, क्या परिणाम रहा इस विद्रोह का, इन सब के बारे में हमें जानना है। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि भोक्ता विद्रोह कब से कब तक चला था। तो ये विद्रोह 1770 से लेकर के 71 ईस्वी तक चलता है। अब आपको ड्यूरेशन देख के समय में आ रहा होगा कि इस समय एक और विद्रोह हुआ था, इसके बारे में हम लोग पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं। कौन सा विद्रोह हुआ था? चेरो विद्रोह, क्योंकि वो विद्रोह का पहला चरण जो है वो भी 1770 से 71 ईस्वी तक चलता है। किसका? चेरो विद्रोह का। तो हम लोग कह सकते हैं कि ये विद्रोह जो भोक्ता विद्रोह है ये चेरो विद्रोह के समानांतर चला था, ठीक है, और उसका पूरक भी माना जाता है। चेरो विद्रोह का पूरक माना जाता है भोक्ता विद्रोह। क्लियर है? चेरो विद्रोह का समानांतर तथा पूरक विद्रोह कौन सा है? तो फिर भोक्ता विद्रोह है। तो इसमें दो तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एक हो सकता है आपका कि चेरो विद्रोह का पूरक कौन सा विद्रोह है या फिर इसका समानांतर कौन सा है, या पूछा जा सकता है कि भोक्ता विद्रोह जो है वो किस विद्रोह के समानांतर चला था और ये किस विद्रोह का पूरक माना जाता है। चेरो विद्रोह का पूरक कौन माना जाता है? तो भोक्ता विद्रोह। भोक्ता विद्रोह किस विद्रोह का पूरक माना जाता है? तो चेरो विद्रोह। क्लियर है? चलिए अब हम लोग देखते हैं कि ये विद्रोह किस क्षेत्र में चला था। तो चेरो विद्रोह जहाँ पे चला था वहीं पे ये विद्रोह भी चला था। कहाँ पे चला था? तो पलामू के क्षेत्र में। तो पलामू के क्षेत्र में ही चेरो विद्रोह भी चलता है और भोक्ता विद्रोह भी चलता है। और किस जनजाति से संबंधित है? तो ये विद्रोह भोक्ता जनजाति और चेरो दोनों ने मिलकर के किया था, ठीक है। भोक्ता लोग और चेरो लोग दोनों मिलकर के ये विद्रोह करते हैं। क्लियर है? चलिए अब हम लोग देखते हैं कि इस विद्रोह का नेतृत्वकर्ता कौन थे, इस विद्रोह के नेता कौन थे। तो इस विद्रोह के नेता थे जयनाथ सिंह भोक्ता। कौन थे? जयनाथ सिंह भोक्ता। चलिए अब इसके बाद हम जो बताने वाले हैं इससे आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। जयनाथ सिंह भोक्ता किसके दीवान थे? तो ये चित्रजीत राय के दीवान थे, ठीक है। चित्रजीत राय के बारे में पढ़ चुके हैं हम लोग पूरा, और जयनाथ सिंह के बारे में भी बहुत पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो चित्रजीत राय के दीवान थे जयनाथ सिंह भोक्ता, जिन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध ये विद्रोह किया था। क्यों किया था, कारण क्या था इस विद्रोह का? तो इसका कारण था कंपनी द्वारा पलामू किला छोड़ने का आदेश। कंपनी ने आदेश दिया कि आप पलामू किला छोड़ दीजिए। अच्छा, ये आदेश किसको मिला था? तो ये आदेश मिला था जयनाथ सिंह भोक्ता को कि आप ये जो पलामू किला पे आपने अधिकार करके रखा है ये आप छोड़ दीजिए, आप लोग दोनों, चित्रजीत राय और जयनाथ सिंह। तो चित्रजीत राय के बारे में तो चेरो विद्रोह हम लोग पढ़ ही चुके हैं, इन्हीं से रिलेटेड है। फिर जयनाथ सिंह भोक्ता से रिलेटेड है ये Bhogta Vidroh, ठीक है। तो फिर अंग्रेज़ों ने इनको आदेश दिया कि आप ये जो पलामू किला है इसको आप लोग छोड़ दीजिए, यहाँ से चले जाइए। तो फिर जयनाथ सिंह भोक्ता जो हैं वो कुछ शर्तों के साथ तैयार हो गए कि ठीक है, हम लोग ये जो पलामू किला पे हम लोग अधिकार किए हुए हैं इसको हम लोग छोड़ के चल जाएंगे, कहीं और चले जाएंगे, पर हमारी कुछ शर्तें हैं। क्या है? कुछ शर्त है, ठीक है, कुछ शर्तों के साथ ये तैयार हुए। परंतु अंग्रेज उनकी जो शर्तें थी उनसे सहमत नहीं थे, उनको मानने को तैयार नहीं थे, उनको अनैतिक करार दे रहे थे अंग्रेज, ठीक है। जिसके बाद विद्रोह कर दिया किसने? तो जयनाथ सिंह भोक्ता ने विद्रोह कर दिया। एक तो अंग्रेज़ कह रहे हैं कि आप पलामू किला छोड़ दीजिए, ऊपर से हम अगर कोई शर्त रख रहे हैं उनके सामने तो वो वो भी नहीं मान रहे हैं, तो हम लोग क्यों ये किला छोड़ें, इसीलिए इन्होंने विद्रोह कर दिया, ठीक है। और इस विद्रोह का परिणाम क्या होता है कि पराजित होकर के ये जो जयनाथ सिंह भोक्ता हैं वो अंग्रेज़ों की सेना के सामने कमज़ोर पड़ जाते हैं। ऐसे तो ये लड़ते हैं पर कमज़ोर पड़ जाते हैं, जिसके कारण ये पराजित हो जाते हैं और फिर सरगुजा भाग जाते हैं, ठीक है। सरगुजा में ये जाके शरण ले लेते हैं। तो फिर इसके बाद क्या होता है, गोपाल राय जो हैं उनको राजा बना दिया जाता है। कहाँ का? पलामू का राजा बना दिया जाता है। किसको? गोपाल राय को। अब ये नाम देख के भी समझ में आ रहा होगा आपको कुछ, गोपाल राय के बारे में हम लोग पिछले क्लास में भी पढ़े थे। तो हमने देखा था पिछले क्लास में कि गोपाल राय जो है वो कौन है। पहले पहले तो हम लोग जान लेते हैं चित्रजीत राय कौन थे। तो चित्रजीत राय जो थे वो रंजीत राय के पोते थे, ठीक है। चित्रजीत राय रंजीत राय के पोते थे, जिन्होंने पलामू पर शासन किया। कब से कब तक? 1716 से 22 ईस्वी तक शासन किया। और रंजीत राय की हत्या कर दी गई। किन्होंने की है इनकी हत्या? तो इनकी हत्या जयकृष्ण राय ने की, जो कि इन्हीं के एक रिलेटिव थे, ठीक है। और इन्होंने पलामू पर शासन किया 1722 से लेकर के 60 ईस्वी तक, जयकृष्ण राय ने, ठीक है। पहले तो इन्होंने रंजीत राय की हत्या की और उसके बाद पलामू के शासक बन गए और वहाँ पे शासन किया 1722 से 60 ईस्वी तक। और जयकृष्ण राय के ही पोते हैं गोपाल राय। गोपाल राय किसके पोते हैं? तो जयकृष्ण राय के हैं। और ये जो चित्रजीत राय हैं ये किन के पोते हैं? तो ये रंजीत राय के पोते हैं। क्लियर है अब?
तो उसके बाद ये जो जयकृष्ण राय हैं ये रंजीत राय की ही हत्या नहीं करते हैं, उसके बाद ये क्या करते हैं, सैनाथ, सैनाथ जो कि रंका के ठकुराई थे, कहाँ के ठकुराई थे? तो रंका के ठाकुर थे, ठकुराई थे, तो इनकी हत्या कर देते हैं शैनाथ सिंह की। तो इसी का बदला लेने के लिए जयकृष्ण राय का, क्योंकि जयकृष्ण राय ने इनकी भी हत्या की और रंजीत राय की भी हत्या की, तो फिर इसीलिए सैनाथ सिंह के जो जो भतीजे थे, कौन थे भतीजे? जयनाथ सिंह भोक्ता थे भतीजे, ठीक है। और किसके भतीजे थे? तो सैनाथ सिंह के, जिनकी हत्या जयकृष्ण राय ने की थी। और ये रंजीत राय, सॉरी चित्रजीत राय रंजीत राय के पोते थे। तो इन दोनों ने आपस में हाथ मिला लिया और इन दोनों ने मिल करके क्या किया कि ये जो जयकृष्ण राय हैं इनकी हत्या कर दी और इनको यहाँ से मतलब इनकी हत्या कर दी। उसके बाद इस क्षेत्र पर वो कब्जा कर लिए, अधिकार कर लिए, यहाँ के शासक बन गए, ठीक है। जिसके बाद क्या होता है कि ये जो गोपाल राय हैं वो यहाँ पे आते हैं और कहते हैं कि ये क्षेत्र हमारा है, यहाँ के शासक हमारे जो पूर्वज थे, हमारे जो दादाजी थे वो थे, इन्होंने इनको यहाँ पे मार करके अपना शासन स्थापित किया है, ठीक है। तो फिर अंग्रेज़ों से ये सहयोग मांगते हैं, जिसके बाद अंग्रेज़ इनका सहयोग करते हैं और पलामू किला छोड़ने का आदेश देते हैं किनको? जयनाथ सिंह भोक्ता को और चित्रजीत राय को भी, ठीक है। जिसके बाद ये विद्रोह होता है और फिर लास्टली क्या होता है कि परिणाम क्या होता है, जयनाथ सिंह भोक्ता हैं वो पराजित होकर के सरगुजा भाग जाते हैं और गोपाल राय को यहाँ का राजा बना दिया जाता है। क्लियर है। और यहीं पे ये विद्रोह समाप्त होता है और आज का हमारा क्लास भी। तो I hope आप लोगों को आज का क्लास समझ में आया होगा। एक बार तुरंत हम लोग देख लेते हैं कि क्या क्या देखे। तो Bhogta Vidroh कब किया गया था? 1770 से 71, और ये पैरेलल चला था चेरो विद्रोह का जो प्रथम चरण था उसका, क्योंकि इसके जो नेता थे वो चित्रजीत राय के दीवान थे और उनका भी साथ ये दे रहे थे इस विद्रोह में, मिलकर के इन्होंने ये विद्रोह किया था। समानांतर था तथा पूरक भी था, ठीक है। और ये कहाँ पे चला था? तो पलामू में चला था। और किस जनजाति ने ये विद्रोह किया था? तो चेरो और भोक्ता ने मिलकर के ये विद्रोह किया था, ठीक है। क्यों हुआ था ये तो पूरा समझ में आ गया कि कंपनी द्वारा जयनाथ सिंह भोक्ता को पलामू किला छोड़ने का आदेश दिया गया था, इसीलिए ये विद्रोह किया गया था। इन्होंने कुछ शर्तों के साथ मान लिया था कि हम छोड़ देंगे, परंतु अंग्रेज उनसे सहमत नहीं हुए, जिसके बाद इन्होंने विद्रोह कर दिया और फिर ये हार जाते हैं अंग्रेजों से, पराजित होकर के ये सरगुजा भाग जाते हैं और यहाँ के गोपाल राय जो कि यहाँ के राजगद्दी के दावेदार होने का दावा करते हैं, उनको यहाँ का शासक बना दिया जाता है, ठीक है। अंग्रेज़ उनका सपोर्ट करते हैं और फिर ये विद्रोह यहीं पे समाप्त हो जाता है। तो आज के क्लास में हम लोग इतना ही देखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ।